हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग complex number को ही आगे बढ़ाएँगे। आज से शुरुआत करेंगे प्रॉब्लम का सीरीज। complex number के अंतर्गत जितने टॉपिक्स हैं इन सब का थ्योरेटिकल पोर्शन का वीडियो बना दिया गया है। आप playlist में अपनी सुविधा अनुसार कोई भी वीडियो खोजकर देख सकते हैं। आज से हम लोग शुरुआत करेंगे प्रॉब्लम्स का सीरीज। कई कई एक भाग में बटा हुआ होगा ये वीडियो। आज जो हम लोग शुरुआत करेंगे उसमें पहला टॉपिक उठा रहे हैं based on algebra of complex number. तो complex number के algebra के आधार पर आज हम लोग कुछ सवाल करेंगे। algebra of complex number में थ्योरी के रूप में आपको जानना चाहिए कि कोई complex number z बराबर x plus i y standard form में होगा, जिसमें x को कहते हैं रियल पार्ट और y को कहते हैं इमेजिनरी पार्ट। अगर रियल पार्ट जीरो हो गया तो प्योरली इमेजिनरी होगा, और यदि इमेजिनरी पार्ट जीरो हो गया तो प्योरली रियल होगा। फिर आपको जानना चाहिए कि दो complex number का एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन, ये सब के सब एक complex number होंगे। इसमें आपको आई के डिफरेंट पावर का वैल्यू भी जानना चाहिए। आई का डिफरेंट पावर मतलब आई का पावर टू बराबर माइनस वन, आई का पावर फोर बराबर वन, आई का पावर फोर एन बराबर भी वन, आई का power four n plus one बराबर आई, आई का power four n plus two बराबर माइनस वन, आई का पावर फोर एन प्लस थ्री बराबर माइनस आई। फिर आपको ये भी जानना चाहिए कि आई के चार लगातार पावर का जोड़ जीरो होता है, यानी आई का power four n plus I का power four n plus one plus I का power four n plus two plus I का power four n plus three बराबर जीरो। आपको यह भी जानना चाहिए कि दो complex number बराबर तब और केवल हों तब बराबर होंगे जब उनके कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट्स आपस में बराबर हो, यानी रियल पार्ट रियल पार्ट के बराबर हो जाए और इमेजिनरी पार्ट इमेजिनरी पार्ट के बराबर हो जाए। तो आइए देखते हैं इन सब पर आधारित कुछ प्रॉब्लम्स। इस प्रॉब्लम के सेगमेंट में आपको डिफरेंट डिफरेंट एंट्रेंस एग्जामिनेशन में आए हुए प्रॉब्लम्स ही मिलेंगे। अच्छे अच्छे प्रॉब्लम्स का कलेक्शन रहेगा। आप बेहतरीन रूप से इसको देखते रहिए, निश्चित रूप से आपको इससे बहुत फायदा होने वाला है। अंत अंत तक वीडियो देखते रहिएगा। इसके पहले आप वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों में इसे शेयर भी कीजिए। चलिए देखते हैं आज के इस लेक्चर का पहला प्रॉब्लम।
पहले सवाल में हम उठाए हैं, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के इंजीनियरिंग एंट्रेंस एग्जामिनेशन में पूछा गया है। क्वेश्चन है, one plus i upon one minus i to the power hundred is equals to क्या होगा? तो इस सवाल को देखिएगा, ये एनडीए में भी पूछा जा चुका है। तो इस सवाल को बनाने के लिए आपको क्या करना होगा, आपको करना होगा कि one plus i upon one minus i को आप सिंपलेस्ट फॉर्म में लिख दीजिए। तो सिंपलेस्ट फॉर्म में लिखने के लिए आप कंजुगेट से मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी वन प्लस आई से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करेंगे तो ऊपर हो जाएगा वन प्लस आई का होल स्क्वायर, रिपीटेड मल्टीप्लीकेशन है तो पावर हो जाएगा, रिपीटेड एडिशन रहता है तो मल्टीप्लीकेशन हो जाएगा, और यहाँ हो गया a minus b into a plus b, यानी a square minus b square. A के जगह पर वन है तो वन का स्क्वायर वन ही रह जाएगा, माइनस आई का स्क्वायर। अब ये ए प्लस बी का होल स्क्वायर हो गया तो a square plus b square plus two a b divided by one minus i square का वैल्यू हो गया माइनस वन। अब और इसको आगे बढ़ाइए तो वन प्लस आई स्क्वायर का value minus one plus two i divided by one minus minus one यानी प्लस वन, तो ये हो जाएगा टू। ये आपको वन और माइनस वन कट गया, मिल गया two i by two, two से टू कैंसिल हो गया यानी आई हो गया। तो आपको निकालना था one plus i upon one minus i का पावर हंड्रेड, और वन प्लस आई बटा वन माइनस आई के जगह पर आप लिख सकते हैं आई, तो आई का पावर हंड्रेड, और आई का पावर हंड्रेड है तो इसको आप चार से डिवाइड कर दीजिए तो मिल जाएगा फोर इंटू ट्वेंटी फाइव, यानी ये जो पावर है वो चार का मल्टीपुल है। तो आई का कोई भी पावर यदि चार के मल्टीपुल में है तो उसका वैल्यू होता है वन, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका वन, जो ऑप्शन है ए। उम्मीद है आप समझ गए होंगे। अब आगे के सवाल में आप ध्यान दीजिएगा, डायरेक्ट फॉर्मूला यूज करेंगे। आई स्क्वायर बराबर है माइनस वन, इसको इधर ले आएंगे तो वन प्लस आई स्क्वायर बराबर होगा जीरो और वन माइनस आई स्क्वायर बराबर टू। ये प्रॉब्लम बनाने में आपको बहुत मदद करेगा। एक बार फिर से याद कीजिए, आई स्क्वायर बराबर हुआ minus one, one plus i square बराबर हुआ जीरो और वन माइनस आई स्क्वायर बराबर हो गया टू। चलिए क्वेश्चन नंबर दो में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टू में आइए। क्वेश्चन नंबर टू है, ये पूछा गया है जे एंड के इंजीनियरिंग में, जम्मू कश्मीर का इंजीनियरिंग स्टेट लेवल का अलग है। ये भी एक सवाल देखिए उसी के आधार पर। क्वेश्चन है one plus i upon one minus i to the power one thousand plus one minus i upon one plus i to the power two thousand, इसका वैल्यू क्या होगा। आप वीडियो को पॉज कर लीजिए और अपने से एक बार बनाइए, उसके बाद आंसर को मैच कीजिए। चलिए जल्दी जल्दी बनाना शुरू कीजिए, उसके बाद आंसर मैच कीजिएगा।
उम्मीद है आप बना लिए होंगे। चलिए देखते हैं। अभी आपने देखा कि one plus i upon one minus i को हम क्या लिख सकते थे, तो आई लिख सकते थे। वन प्लस आई बटा वन माइनस आई को अभी हम बताए हैं ऊपर वाले सवाल में, इसको आई लिख सकते हैं। इसी प्रकार से आप one minus i upon one plus i को क्या लिख सकते हैं, तो यहाँ भी आप रेशनलाइज कर दीजिए, तो वन माइनस आई से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दीजिए। अब ऊपर में हो जाएगा आपका वन माइनस आई का होल स्क्वायर और नीचे हो जाएगा a plus b into a minus b, यानी a square minus b square. ऊपर हो जाएगा ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो a square plus b square minus two a b, और वन माइनस आई स्क्वायर का वैल्यू हो गया टू, तो ये वन प्लस आई स्क्वायर हो गया जीरो, तो zero minus two i divided by two, यानी ये हो गया माइनस आई। तो हमको निकालना था one plus i upon one minus i का power one thousand plus one minus i upon one plus i का पावर टू थाउजेंड। अब देखिए one plus i upon one minus i को रिप्लेस कर दीजिए किससे, आई से, तो आई का पावर हो गया one thousand plus one minus i upon one plus i को क्या लिख देंगे, माइनस आई का पावर हो जाएगा टू थाउजेंड। अब आई का पावर वन थाउजेंड जो है ये फोर से डिविजिबल है, इसको आप लिख सकते हैं four into twenty five four जा हंड्रेड, यानी टू हंड्रेड फिफ्टी। और यहाँ देखिए माइनस का पावर दो हज़ार, तो माइनस का जो पावर है वो इवन है, यानी प्लस हो जाएगा, तो ये भी प्लस हो जाएगा। और आई का पावर जो दो हज़ार है इसको भी आप लिख सकते हैं चार से डिवाइड कीजिएगा तो ये मिल जाएगा पाँच सौ। तो ये जो आई का पावर है ये चार का मल्टीपुल हो गया दोनों जगह पर, तो आई का कोई भी पावर यदि चार का मल्टीपुल मिल जाए तो वो वैल्यू होता है वन, तो ये वैल्यू मिलेगा वन और ये वैल्यू मिलेगा वन, तो वन प्लस वन बराबर हो गया टू, और इस सवाल का जवाब टू हो गया। उम्मीद है अच्छे से आप सीख लिए होंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर तीन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री आपके सामने है। क्वेश्चन है one plus i to the power n divided by one minus i का पावर एन माइनस टू। ये भी स्टेट लेवल इंजीनियरिंग में पूछा हुआ है। वीडियो को एक मिनट पॉज कीजिए, उसके बाद इस सवाल को बनाइए और फिर मैच कीजिएगा। One plus i to the power n divided by है one minus i to the power n minus two. देखिए इस सवाल को कैसे बनाएंगे। तो ऊपर में है one plus i to the power n और नीचे है one minus i to the power n minus two. तो आप ध्यान दीजिए, वन बटा एक्स का पावर अगर ए रहता है तो आप क्या लिखते हैं, एक्स का पावर माइनस ए, यानी वो ऊपर चला जाता है।
तो वन माइनस आई का जो पावर एन माइनस टू है, इसको आप लिख सकते हैं वन माइनस आई का power n divided by one minus i का पावर टू, क्योंकि सेम बेस रहता है तो पावर घट जाता है। तो अभी सवाल का सॉल्यूशन नहीं बता रहे हैं, अभी आपको हम बता रहे हैं कि आप अटेम्प्ट किससे लीजिएगा। तो वन माइनस आई का पावर एन माइनस टू आपका हो जाएगा वन माइनस आई का power n divided by one minus i का पावर टू। अब देखिए डिनोमिनेटर में पावर पॉजिटिव में है तो न्यूमरेटर में हो जाएगा नेगेटिव में, यानी इस टर्म को आप लिख सकते हैं वन माइनस आई का power n into one minus i का पावर माइनस टू। ये टर्म को हमने तोड़ा। अब हम सवाल का सॉल्यूशन बना रहे हैं। तो सवाल हमारे पास है <clears throat> वन प्लस आई का power n <clears throat> divided by one minus i का पावर एन माइनस टू, यानी वन प्लस आई का पावर एन रहने दीजिए और नीचे में हो जाएगा वन माइनस आई का पावर एन और ये इंटू वन माइनस आई का पावर माइनस टू। समझ रहे हैं बात? वन माइनस आई का पावर माइनस टू ये डिनोमिनेटर में हो गया। अब इसको और तोड़ दीजिए तो सिमिलर टर्म को आप एक साथ रखिए, सिमिलर टर्म यानी पावर एन वाले टर्म को, तो वन प्लस आई बटा वन माइनस आई, इसका पावर एन आप अलग कर दीजिए और ये वन माइनस आई का पावर ये टू चल जाएगा ऊपर में, नीचे निगेटिव पावर था ऊपर चल जाएगा पॉजिटिव पावर। इसी लाइन को बढ़िया से समझना है। ये वन प्लस आई का पावर एन और वन माइनस आई का पावर एन, ये दोनों सिमिलर जो टर्म था यानी दोनों का जो पावर एन था उसको हम अलग कर दिया। और अभी आपको बता चुके हैं कि वन प्लस आई का वन प्लस आई बटा वन माइनस आई को हम क्या लिख सकते हैं, तो इसके जगह पर हम लिख सकते हैं आई, ये इसका वैल्यू हो जाएगा आई। अभी हम लोग लिख चुके हैं one plus i upon one minus i बराबर आई। ये आप देख लीजिए पीछे जाकर कर करके वीडियो को पॉज कर कर करके one minus one minus i से या वन प्लस आई से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करेंगे तो, तो आप इसके बाद क्या लिखेंगे, इस लाइन के बाद क्या लिखेंगे, one plus i upon one minus i का पावर एन, ये हो गया आपका आई का पावर एन और ये हो गया ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो ए स्क्वायर जोड़ b square minus two a b. अभी आपको बताए थे कि वन प्लस आई स्क्वायर बराबर होता है जीरो, तो आपको मिल जाएगा आई का पावर एन, आई हो गया जीरो मतलब minus two i, zero minus two i. अब ध्यान दीजिए माइनस टू नंबर है, इसको बाहर कर दीजिए, आई हो गया आई का पावर एन गुना आई का पावर वन। अब ये माइनस टू अलग हो गया और ये दोनों सेम बेस है, मल्टीप्लीकेशन में है, तो पावर ऐड हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आई का पावर एन प्लस वन, यानी आंसर हो गया minus two into i to the power n plus one.
Minus two into i to the power n plus one, ये ऑप्शन आपका सी था। उम्मीद है कि ये सवाल भी आप अच्छे से सीख गए होंगे। एक बार पुनः देख लीजिए, वन प्लस आई का power n divided by one minus i का पावर एन माइनस टू। इसको बनाने के लिए पहले हमने वन माइनस आई का पावर एन माइनस टू को ब्रेक किया। इसको ब्रेक करने के लिए हमने क्या किया कि एन माइनस टू जो है पावर ये सब्ट्रैक्शन में है, इसका मतलब ये डिवीजन में रहा होगा, यानी वन माइनस आई का पावर एन बटा वन माइनस आई का पावर टू हो गया। अब ये पावर टू डिनोमिनेटर में है, न्यूमरेटर में जाएगा तो पावर हो जाएगा माइनस टू, यानी वन माइनस आई का power n into one minus i का पावर माइनस टू। अब ये सवाल था आपका वन प्लस आई का power n divided by one minus i का पावर एन माइनस टू, तो इसको हम तोड़ दिया, वन प्लस आई का पावर एन रहने दिया, ये टूट गया वन माइनस आई का power n into one minus i का पावर माइनस टू। अब ये सिमिलर पावर वाले को टर्म को एक साथ रख दिया तो वन प्लस आई बटा वन माइनस आई का power n into one minus i का पावर ये ऊपर चला गया तो हो गया प्लस टू। और अभी पिछले दो सवाल में इसको बता चुके हैं कि वन प्लस आई बटा वन माइनस आई का वैल्यू होता है आई, रेशनलाइज करके आप निकाल लेंगे तो, तो हो गया आई का पावर एन और ये ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो a square plus b square minus two a b, और अल्टीमेटली सोल्व करने पर मिल गया minus two into i to the power n plus one. आपको इस सवाल को एक बार और बनाना चाहिए, इस सवाल में डबल स्टार लगाना चाहिए, ये अच्छा सवाल है, इसके इससे कुछ सीखने को आपको मिलेगा। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर में चलते हैं, तब तक एक बार फिर से क्वेश्चन नंबर वन, टू और थ्री को आप बना लीजिए। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, यह है क्वेश्चन, if Z बराबर two minus i upon i, then real part of z का square plus imaginary part of z का स्क्वायर का वैल्यू क्या होगा। इस टाइप का कॉमन सवाल पूछा जाता है, ये एनडीए में पूछा हुआ सवाल है, कॉमन सवाल है, आप ध्यान दीजिए। जेड बराबर दिया हुआ है two minus i upon i, तो कह रहा है कि जेड स्क्वायर का रियल पार्ट और जेड स्क्वायर के इमेजिनरी पार्ट का सम क्या होगा, यानी पहले आपको जेड स्क्वायर निकालना होगा। तो जेड स्क्वायर बराबर क्या होगा, जो complex number दिया हुआ है उनका स्क्वायर, complex number दिया हुआ क्या है भाई, तो टू माइनस आई बटा आई का होल स्क्वायर, यानी ऊपर हो गया टू माइनस आई का होल स्क्वायर और नीचे हो गया आई स्क्वायर, ये हो गया ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो a square plus b square minus two a b, यानी टू टू जा four i divided by minus one. अब ये आई स्क्वायर का वैल्यू होता है माइनस वन, तो फोर माइनस वन हो गया थ्री, और minus four i divided by minus one, यानी जेड स्क्वायर जो complex number मिला, इसको आप सेपरेट करके लिखिएगा तो मिलेगा minus three plus four i. ये जेड स्क्वायर जो complex number है वो आपको मिल गया minus three plus four i. तो रियल पार्ट इसका कितना हो गया? माइनस थ्री, यानी real part of Z square बराबर हो गया माइनस थ्री, और imaginary part of Z square बराबर क्या हो गया? फोर, क्योंकि इमेजिनरी पार्ट में आई शामिल नहीं होता है। कोई complex number है जेड बराबर एक्स प्लस आई बाई, तो एक्स को कहेंगे रियल पार्ट और बाई को कहेंगे इमेजिनरी पार्ट। आपको निकालना था इन दोनों का सम, तो रियल पार्ट हो गया जेड स्क्वायर का माइनस थ्री, इमेजिनरी पार्ट हो गया फोर, इन दोनों को ऐड करेंगे यानी माइनस थ्री प्लस फोर तो मिल जाएगा वन। यही आपका आंसर है। देखिए कितना आसान आसान सवाल है, सब कंसेप्चुअल प्रॉब्लम है, आपको इसको नोटबुक में उतार लेना चाहिए। जो भी क्लास में पढ़ाया हुआ होगा complex number का थ्योरी, उसके बाद ये प्रॉब्लम का पूरा कलेक्शन अगर आप कॉपी में रखते हैं तो किसी भी एग्जाम से पहले अगर एक बार आप रिवाइज करने के लिए सोच रहे हैं तो यह बहुत बड़ा आपका एक टूल्स के रूप में यूज होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, बड़ा कॉमन सवाल है, ये एनसीईआरटी के मिसलेनियस में भी है, आईआईटी में भी पूछा जा चुका है और लगभग जितने भी इंजीनियरिंग एंट्रेंस एग्जामिनेशन है स्टेट लेवल में ये सब जगह पूछा जा चुका है। वैसे ये सबसे पहले पूछा था वेस्ट बंगाल जेई, फिर कर्नाटका पूछा, हर जगह ये पूछा गया है। एनसीईआरटी के मिसलेनियस में ये एक्सरसाइज है। क्वेश्चन है, if one plus i upon one minus i to the power m बराबर वन, तो least positive integral value of m is, m का लीस्ट पॉजिटिव इंटीग्रल वैल्यू क्या मिलेगा? तो बड़ा आसान सवाल है, one plus i upon one minus i, इसको हम अभी ऊपर में बता चुके हैं कि इसको आप स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखेंगे तो वन प्लस आई से मल्टीप्लाई करेंगे और डिवाइड करेंगे, फर्दर एक्सपेंड करेंगे तो आपको मिल जाएगा सिर्फ आई। तो ये आप वैल्यू याद रखना है, वन प्लस आई बटा वन माइनस आई बराबर होता है आई। हम इसको एक बार फिर से डिटेल में बताते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या है, one plus i upon one minus i का power m is equals to one. अगर आप याद रखते हैं तो आई का पावर एम हो जाएगा ये, और ये हो जाएगा आई का पावर फोर, तो एम का वैल्यू फोर सेकेंडों में बनेगा। लेकिन हम एक बार इसको फिर से एक्सपेंड करते हैं तो आप लिख सकते हैं इसको one plus i upon one minus i, और वन प्लस आई से इसको ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दीजिए, इसका पावर एम है बराबर है ये वन, वन का मतलब हो जाएगा माइनस वन का स्क्वायर। अब देखिए ये ऊपर हो गया वन प्लस आई का whole square, one plus i का होल स्क्वायर, और नीचे हो गया a minus b into a plus b, तो a square minus b square, और इसका होल पावर एम है। और यहाँ लेफ्ट माइनस वन के जगह पर लिख दीजिए आई स्क्वायर, और इसका होल स्क्वायर, और आगे बढ़ाइए, ये हो गया ए प्लस बी का होल स्क्वायर, तो मिलेगा a square plus b square plus two a b, और नीचे वन माइनस आई स्क्वायर, इसका पावर एम, बराबर होगा i to the power four, square का स्क्वायर। अब आप देखिए वन प्लस आई स्क्वायर बराबर होता है जीरो और वन माइनस आई स्क्वायर बराबर होगा टू, तो जीरो प्लस टू आई यानी टू आई और one minus i square by मतलब टू, तो इसका पावर एम बराबर है आई का पावर फोर, यानी मिल जाएगा आपको आई का पावर एम बराबर i to the power four, तो बेस बराबर है तो पावर भी बराबर होगा, यानी एम का वैल्यू मिल गया फोर, तो लिस्ट पॉजिटिव इंटीग्रल वैल्यू इसका क्या मिल गया फोर, तो आंसर हो जाएगा ए। ये बड़ा कॉमन सवाल है, इसको तो एकदम जुबान पे रहना चाहिए प्लस टू के विद्यार्थी को। One plus i upon one minus i का पावर एम बराबर वन, तो हमको फाइंड करना था कि एम का लिस्ट पॉजिटिव इंटीग्रल वैल्यू क्या होगा, तो एम का लिस्ट पॉजिटिव इंटीग्रल वैल्यू हो गया फोर। चलिए सवाल नंबर सिक्स की ओर चलते हैं, कम समय में बहुत ज्यादा सवाल कर देंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए। क्वेश्चन नंबर सिक्स है if x is equals to minus one plus i root three by two, इस वैल्यू को आप पकड़िए, एक्स इज इक्वल्स टू है minus one plus root three iota by two, तो इसको हम लोग कहते हैं ओमेगा। एक्स का वैल्यू ये हो गया, ये क्यूब रूट ऑफ यूनिटी है, यूनिटी के क्यूब रूट का वीडियो बना हुआ है, उसको आप देखिएगा। यूनिटी के तीन क्यूब रूट होते हैं, जिसमें एक रियल होते हैं और दो इमेजिनरी होते हैं। तो जो दो इमेजिनरी है उसमें एक होता है यही ओमेगा, और उसका वैल्यू होता है minus one plus root three i by two. तो एक्स का स्क्वायर करेंगे तो इसका मतलब ये मिल जाएगा ओमेगा का स्क्वायर। ओमेगा का स्क्वायर का वैल्यू होता है minus one minus root three i by two. हालांकि इसकी कोई आवश्यकता नहीं है, आपको बस यही समझना है कि एक्स ओमेगा है तो एक्स स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, ओमेगा का स्क्वायर। तो हमको निकालना क्या था, x square plus x plus one, यानी omega square plus omega plus one, यानी one plus omega plus omega square. और आप जानते हैं कि इसका वैल्यू होता है जीरो। ये क्यूब रूट ऑफ यूनिटी है, क्यूब रूट ऑफ यूनिटी। इसका दो प्रॉपर्टी शानदार है कि sum of all cube root of unity is zero and product of all cube root of unity is one. तो ये one plus omega plus omega square बराबर जीरो, जो निकालना था एक्स स्क्वायर जोड़ एक्स प्लस वन, उसका वैल्यू हो गया जीरो। फिर से सवाल को समझिए, ट्रिकी प्रॉब्लम है। अगर आप एक्स के वैल्यू से ही बनाते हैं तो थोड़ा लंबा हो जाएगा। पहले एक्स दिया हुआ है, फिर इसका स्क्वायर कीजिए और फिर तीनों को जोड़िए, एलसीएम लीजिए, आंसर वही मिलेगा। लेकिन आपको समझना है कि ये वैल्यू है क्या। तो एक्स बराबर जो वैल्यू है minus one plus root three iota by two, ये वैल्यू है ओमेगा। तो एक्स का स्क्वायर क्या हो जाएगा, ओमेगा का स्क्वायर हो जाएगा। तो one plus omega plus omega square का वैल्यू इसका मिल जाएगा जीरो। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर चलते हैं। तब तक एक बार फिर से आप सवाल नंबर सिक्स को रिवाइज कीजिए।
चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। <clears throat> बेहतरीन प्रॉब्लम, मजा आएगा। If z is equals to है x minus i y and z का पावर वन बाई थ्री बराबर है p plus I Q, तो कहता है x upon p जोड़ y upon q divided by p square plus Q square का वैल्यू क्या होगा। तो सबसे पहले तो आपको यहाँ देखना है कि z बराबर दिया हुआ है क्या चीज़ भाई, तो z बराबर दिया हुआ है x minus आई वाई, ये एक complex number आपको दिया हुआ है, z बराबर x minus आई वाई। और दूसरा जो रिलेशन आपको दिया हुआ है वो है z का पावर वन बाई थ्री बराबर p plus i into q, p plus i into q. तो दोनों तरफ आप पावर तीन चढ़ा दीजिए, रेजिंग पावर थ्री, तो z के पावर वन बाई थ्री का पावर थ्री बराबर होगा p plus I Q का पावर थ्री। यहाँ थ्री से थ्री कट जाएगा पावर में, तो आपको मिल जाएगा z बराबर a plus B का whole cube, a plus B का होल क्यूब। तो क्या मिलेगा, a plus B का होल क्यूब बराबर होगा a cube plus b cube, b के जगह पर कितना है आई गुना क्यू, तो इसका पावर तीन, यानी आई का भी पावर तीन गुना क्यू का भी पावर तीन, तो हो गया a cube plus b cube plus three Guna A Guna b into a plus b, a plus b. Clear हुआ बात? ए प्लस बी का होल क्यूब का फॉर्मूला होगा a cube plus b cube plus three a b into a plus b. A के जगह पर है पी और बी के जगह पर है आई इंटू क्यू। तो ये आपको जेड बराबर मिल गया पी क्यू, और फर्दर एक्सपेंड कीजिए और आई के पावर का वैल्यू याद रखिए। तो आई का पावर तीन जो है वो माइनस आई होता है, तो ये हो गया माइनस आई गुना क्यू का पावर तीन प्लस थ्री गुना पी गुना आई गुना क्यू गुना पी, तो ये हो जाएगा थ्री पी स्क्वायर आई गुना क्यू प्लस थ्री गुना पी यानी थ्री पी, अब आई गुना आई तो आई स्क्वायर और क्यू गुना क्यू क्यू स्क्वायर। आप अपने मन से जैसे मल्टीप्लाई करते हैं कीजिए, हमने सिर्फ मल्टीप्लाई किया है। तो ये हो गया जेड बराबर पी का पावर तीन माइनस आई गुना क्यू का पावर तीन, आई हो जाएगा plus three P square I Guna Q, I I square हो जाएगा माइनस वन, तो ये हो जाएगा माइनस थ्री पी गुना क्यू स्क्वायर।
अब रियल नंबर जो है उसको एक साथ रखिए और इमेजिनरी वाला को एक साथ रखिए। ये दोनों में आई शामिल है तो इस दोनों टर्म को एक साथ रखिए और बाकी वो दोनों टर्म को अलग कर दीजिए। तो आप यहाँ लिख सकते हैं z बराबर क्या मिलेगा, p का power three minus three P Q square, ये एक साथ कर दीजिए, P Q minus three into P Q square. और इन दोनों में कॉमन ले लीजिए कुछ, क्या कॉमन ले लेंगे आप, आई कॉमन ले लीजिए वो भी प्लस में, तो यह क्या बच जाएगा थ्री पी स्क्वायर क्यू, और यहाँ क्या बच जाएगा माइनस क्यू का पावर तीन। क्लियर हो गया। अब देखिए इस जेड का वैल्यू रख दीजिए, जेड बराबर क्या है तो एक्स प्लस आई वाई बराबर हो गया पी का पावर तीन minus three P Q square plus I Guna three P square Q minus Q का पावर तीन। अब आप यहाँ देखिए, लगाइए थ्योरी कि कोई दो complex number यदि एक दूसरे के बराबर है तो रियल पार्ट रियल पार्ट के बराबर होगा और इमेजिनरी पार्ट इमेजिनरी पार्ट के बराबर होगा। यानी यहाँ से आपको मिल जाएगा x is equals to P का power three minus three P Q square, और इसको एक्सपेंड कीजिए तो यहाँ पर आप p common ले लीजिए तो मिल जाएगा P square minus three Q square. X I P को यहाँ ले आइए तो x upon P, x upon P बराबर हो गया P square minus three Q square. अब इसको छोड़ दीजिए, एक्स अपॉन पी मिल गया। तो ये हुआ था रियल पार्ट रियल पार्ट के बराबर। इसी प्रकार से इमेजिनरी पार्ट इमेजिनरी पार्ट के बराबर होगा, यानी बाई बराबर होगा three P square Q minus Q का पावर तीन, यानी बाई बराबर आप यहाँ क्यू कॉमन ले लीजिए तो three P square minus Q square, यानी बाई बटा क्यू बराबर होगा three P square minus Q square. अब ये दो आपको इक्वेशन मिल गया और इसी का वैल्यू आपको निकालना था, एक्सप्रेशन जो निकालना उसमें ये इन्वॉल्व है एक्स बटा पी प्लस वाई बटा क्यू, इसलिए ऐसा एक कैलकुलेशन किए कि एक्स बटा पी और वाई बटा क्यू हमको मिल जाए। अब इस दोनों को आप ऐड कर दीजिए <clears throat> तो एक्स बटा पी प्लस वाई बटा क्यू बराबर होगा P square minus three Q square plus three P square minus Q square, यानी x upon P plus Y upon Q बराबर होगा P square plus three P square, यानी फोर पी स्क्वायर। अब minus three Q square minus Q square तो ये हो जाएगा आपका माइनस फोर क्यू स्क्वायर।
यहाँ पे देखिए थोड़ा लिटिल कंफ्यूजन हो गया है, जरा सा गलत हो गया। जेड का वैल्यू जो था वो एक्स प्लस आई वाई नहीं है, ये जेड का वैल्यू जो है वो एक्स माइनस आई वाई है। यहाँ पर ध्यान दीजिए, जेड का जो वैल्यू है वो एक्स माइनस आई वाई है। तो ये जो वाई का वैल्यू मिला है, ये वाई नहीं था, ये माइनस वाई था, ये माइनस वाई था, यानी वाई बराबर जो होगा वो इसका उल्टा साइन हो जाएगा, यानी वाई बराबर इधर माइनस में आ जाएगा। तो वाई अपॉन क्यू बराबर होगा ये माइनस थ्री पी स्क्वायर अब प्लस क्यू स्क्वायर। ये देखिए ये माइनस थ्री पी स्क्वायर अब माइनस माइनस प्लस, ये हो जाएगा क्यू का स्क्वायर, ये क्यू इधर आ गया तो मिल जाएगा आपका एक्स बटा पी प्लस वाई बटा क्यू बराबर P square minus three Q square, और ये हो जाएगा माइनस थ्री पी स्क्वायर और ये हो जाएगा आपका प्लस क्यू स्क्वायर। तो पी स्क्वायर में से थ्री पी स्क्वायर घटाएंगे तो ये मिल जाएगा आपको minus two P square, और माइनस थ्री क्यू स्क्वायर में से क्यू स्क्वायर ऐड करेंगे तो ये मिल जाएगा माइनस टू क्यू स्क्वायर। जहां पर आप माइनस टू कॉमन लेंगे, ये माइनस टू कॉमन लेंगे तो मिल जाएगा P square plus Q square. यानी अब जो हमको वैल्यू प्राप्त करना है वो क्या है, वो है ये P square plus Q square यहाँ डिवीजन में है, तो X upon P plus Y upon Q divided by P square जोड़ क्यू स्क्वायर बराबर खाली क्या वैल्यू बच जाएगा, माइनस टू। तो ये ध्यान दीजिए यहाँ पर जगह कम था तो हम इसी में आपको बता दिए। तो एक्स अपॉन पी, यहाँ देखिए X upon P plus Y upon Q divided by X P square plus Q square का वैल्यू फाइंड करना था, तो वैल्यू हमको क्या मिल गया, माइनस टू, आंसर होगा माइनस टू। यहाँ एक बार देख लीजिएगा कैलकुलेशन ठीक से, ये जेड बराबर एक्स माइनस आई वाई सवाल में दिया हुआ है, तो हम लोग को स्टैंडर्ड फॉर्म ध्यान में था, स्टैंडर्ड फॉर्म कि जेड बराबर एक्स प्लस आई वाई होता है, इसलिए साइन का ऑपोजिट हो गया, तो साइन निगेटिव यहाँ हो जाएगा और फर्दर एक्सपेंड कीजिएगा। उम्मीद है कि ये सवाल भी आप अच्छे से सीख गए होंगे। चलिए इसमें भी और प्रॉब्लम बचा हुआ है तो इसमें एक लेक्चर अभी और जाएगा, यानी complex number के प्रॉब्लम पर लेक्चर तो बहुत होगा। ये टॉपिक है problems based on algebra of complex number, तो algebra ऑफ complex number में आप सात सवाल देखे हैं, अभी दस सवाल और होगा, इस पर एक वीडियो और होगा, ज़्यादा बड़ा वीडियो बन गया है इसलिए आज के इस लेक्चर को यहीं पे समाप्त करते हैं। अगले लेक्चर के लिए आप इंतजार कीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए कि आपको सूचना मिल जाए, वीडियो को लाइक कीजिए और कुछ अच्छा सा कमेंट भी लिखिए ताकि हम लोगों का भी मनोबल बढ़ा हुआ रहे कि हाँ भाई पढ़ा रहे हैं यूट्यूब पर तो लोग समझ रहे हैं। हाँ, संसाधन हमारे पास सीमित है तो क्या दिक्कत है, कॉपी पर पढ़ेंगे, प्रॉब्लम क्या है। जो आदमी पढ़ने के लिए ठान लिया वो कहीं से भी पढ़ लेगा। इस ठीक उसी प्रकार से जिसको पढ़ाने का नियत आ गया वो कहीं भी पढ़ा लेगा।
कहीं से भी जो वीर आदमी होता है, जो कर्मठ होता है, वो सुविधाओं को लेकर के चिंतित नहीं रहता है। तो उम्मीद करते हैं कि आपको ये लेक्चर काफ़ी अच्छा लगा होगा। वीडियो को लाइक कीजिए, थोड़ा अच्छा सा एक कमेंट लिखिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों में से शेयर भी कीजिए। Thank you.